छत्तीस वर्षीय Sudha Chaudhary स्कूटी से अपने घर की ओर आ रही थी। तभी रास्ते में बाइक सवार दो बदमाशों ने Sudha Chaudhary पर दो गोलियां चलाईं। गोली लगते ही सुधा की चीख निकल गई। सुधा अपने पति पुष्पेंद्र चौधरी से अलग रह रही थी। पुष्पेंद्र सिंह सीआरपीएफ में नौकरी करते थे। पुष्पेंद्र ने करीब तीन साल पहले सुशीला चौधरी नामक युवती से दूसरी शादी कर ली थी। उनकी दुर्घटना में 27 जुलाई 2022 को मृत्यु हो गई थी। इसके बाद फैमिली Crime के ताने बाने बुनने शुरू हो गए। पुष्पेंद्र सिंह की मौत के बाद अनुकंपा नियुक्ति के नियम के तहत बेटे को नौकरी दी जानी थी। ऐसे में Sudha Chaudhary और सुशीला दोनों ही अपने अपने बेटों को नौकरी दिलाना चाहती थीं। जब पुष्पेंद्र की दोनों पत्नियों के बीच विवाद था तो देवर मनोज ने भाई पुष्पेंद्र की पहली पत्नी सुधा की हत्या की सुपारी क्यों दिया? आइए जानते हैं इस हत्याकांड की पूरी कहानी। नमस्कार दोस्तों, मैं विवेक कुमार, आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है आपके और हमारे चैनल Crime ki kahani के नए एपिसोड में। सबसे पहले आपके प्यार के लिए शुक्रिया कि आप मेरे वीडियो को पसंद करते हैं, लेकिन अभी तक आपने इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। तो चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं। 24 जून 2023 का दिन था। शाम के पौने पाँच बजे का समय था। 36 वर्षीय Sudha Chaudhary अपने 17 साल के बेटे अनुराग के साथ स्कूटी द्वारा नदबई बस स्टैंड से कासगंज रोड पर स्थित अपने घर की ओर आ रही थी। तभी रास्ते में बाइक सवार दो बदमाश उसका पीछा करने लगे। उन दोनों ने ही मुंह पर कपड़ा बांध रखा था। उस समय स्कूटी उसका बेटा अनुराग चला रहा था। उसकी स्कूटी जब सरस्वती मैरिज होम के पास स्थित मंदिर के नजदीक पहुंची ही थी कि बाइक पर पीछा कर रहे युवकों में से पीछे बैठे युवक ने स्कूटी के बराबर पहुंचते ही Sudha Chaudhary पर दो गोलियां चलाईं। गोली लगते ही सुधा की चीख निकल गई। उसके शरीर से खून का फव्वारा फूट पड़ा। जब तक लोग माजरा समझते, बाइक सवार हमलावर फरार हो गए थे। दिनदहाड़े हुई इस वारदात के बाद इलाके में सनसनी फैल गई थी। Sudha Chaudhary का बेटा अनुराग बाल बाल बच गया था। यह घटना राजस्थान के जिला भरतपुर के नदबई कस्बे में घटी थी। Sudha Chaudhary को एक गोली कंधे से होती हुई हार्ट तक पहुंच गई थी। यही गोली मौत का कारण बनी थी। दूसरी गोली उनकी कमर से नीचे लगी थी।
गोलियां लगते ही Sudha Chaudhary स्कूटी से गिर पड़ी थी। स्कूटी रोककर अनुराग लोगों की मदद से अपनी मम्मी को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र नदबई ले गया। डॉक्टर ने Sudha Chaudhary को मृत घोषित कर दिया था। अस्पताल द्वारा थाना नदबई को फोन पर घटना की इत्तला दे दी गई। दिनदहाड़े एक महिला को सरेराह गोलियों से भूनने की खबर मिलते ही नदबई थाना के SHO Shravan Pathak police team के साथ अस्पताल पहुंच गए थे। इसके बाद उन्होंने घटनास्थल पर पहुंचकर शुरुआती जांच शुरू कर दिया। आसपास के दुकानदारों से भी उन्होंने वारदात के बारे में पूछताछ किया। पुलिस ने Sudha Chaudhary के शव को कब्जे में लेकर मोर्चरी में रखवा दिया। मृतका का बेटा अनुराग सिसक सिसक कर रो रहा था। उसे श्रवण पाठक ने दिलासा देकर चुप कराया और घटना के बारे में पूछताछ किया। एसएचओ श्रवण पाठक ने शव मोर्चरी में रखवाने के बाद उच्चाधिकारियों को घटना की खबर दे दिया। घटना की खबर पाकर मृतका के मायके से एवं नदबई में रहने वाले आस पड़ोस के लोग भी अस्पताल व घटनास्थल पर पहुंच गए थे। हर कोई हैरत में था कि Sudha Chaudhary जैसी दयालु, समझदार एवं हर किसी के दुख सुख में शामिल रहने वाली महिला की हत्या किस व्यक्ति ने और क्यों कर डाली। सवाल अपनी जगह थे, मगर सच यही था कि पंद्रह वर्ष से सुधा अपने पति पुष्पेंद्र चौधरी से अलग रह रही थी। पुष्पेंद्र सिंह सीआरपीएफ में नौकरी करता था। पुष्पेंद्र ने करीब तीन साल पहले सुशीला चौधरी नामक युवती से दूसरी शादी कर ली थी। पुष्पेंद्र 27 जुलाई 2022 को दुर्घटना में चल बसा था। सुधा और पुष्पेंद्र का तलाक नहीं हुआ था। बगैर तलाक लिए पुष्पेंद्र ने सुशीला से शादी कर ली थी। वह शादी कानून के हिसाब से मान्य नहीं थी। पुलिस को जैसे जैसे जानकारी मिल रही थी, मामला पेचीदा लगने लगा था। मृतका सुधा के बेटे अनुराग चौधरी ने पुलिस को अपने बयान में बताया, मैं और मेरी मम्मी Sudha Chaudhary पिछले पंद्रह सालों से कासगंज रोड नदबई में अपने पिता पुष्पेंद्र सिंह चौधरी से अलग रह रहे थे। मम्मी का पार्टनरशिप में भरतपुर में ऑक्सीजन गैस प्लांट है। मम्मी हमेशा की तरह 24 जून 2023 की सुबह नदबई से भरतपुर गैस प्लांट पर गई थीं। दोपहर साढ़े तीन बजे भरतपुर से बस में बैठकर वह नदबई आई। उन्होंने बस में बैठने के बाद मुझे फोन करके स्कूटी लाने को कहा था। वह स्कूटी लेकर नदबई बस स्टैंड पर पहुंच गया था। भरतपुर वाली बस से उतरी और मेरे पीछे स्कूटी पर बैठ गईं। बाजार से मम्मी ने कुछ खरीदारी की और फिर दोनों स्कूटी से घर की तरफ रवाना हो गए। जब स्कूटी कासगंज रोड पर देवी मां के मंदिर के पास पहुंची, तभी बाइक सवार दो बदमाश स्कूटी के समीप पहुंचे और पीछे बैठे व्यक्ति ने दोनों हाथों में लिए कट्टों से मम्मी पर दो फायर झोंके और फरार हो गए।
घटना की खबर मिलते ही सीओ नदबई नीतिराज सिंह भी घटनास्थल पर पहुंचे और घटना की जानकारी लिया। घटनास्थल का मौका मुआयना किया। उनके निर्देश पर पुलिस ने आसपास के सीसीटीवी फुटेज खंगाले तो काले रंग की बाइक पर दो व्यक्ति नजर आए। एसएचओ श्रवण पाठक ने सीसीटीवी फुटेज खंगालने के बाद संभावित स्थानों पर दबिश दिया। अनुराग ने अपने नाना बदन सिंह निवासी हाथरस उत्तर प्रदेश के साथ 24 जून 2023 को थाने पहुंचकर अपनी मम्मी की हत्या की रिपोर्ट दर्ज कराई। अनुराग ने पुलिस को बताया था कि उसके चाचा मनोज चौधरी व सुशीला ने हत्या कराई है, क्योंकि पहले भी माधव के चचेरे भाई शिशुपाल के साथ मिलकर चाचा मनोज ने उन्हें मारने की धमकी दी थी। अनुराग ने आरोप लगाया कि मम्मी की हत्या में दादी रामदेई व बाबा के भाई गुटियारी उर्फ फत्ते का भी हाथ है। अनुराग की तहरीर पर पुलिस ने हत्या का मामला दर्ज कर लिया। अनुराग व उसके नाना बदन सिंह द्वारा दी गई जानकारी के बाद पुलिस आरोपियों की खोजबीन करने लगी। उधर 24 जून 2023 की शाम को मेडिकल बोर्ड गठित कर Sudha Chaudhary के शव का पोस्टमार्टम कराकर पुलिस ने शव परिजनों को सौंप दिया। इस केस को सुलझाने के लिए भरतपुर के एसपी मृदुल कच्छावा के निर्देश पर विशेष पुलिस टीम का गठन किया गया। इस टीम में Manisha Lado, Lakhanpur SHO Shravan Pathak, SI Om Prakash, constable Amit आदि शामिल थे। पुलिस टीम ने सर्वप्रथम Sudha Chaudhary की ससुराल बुढ़वारी खुर्द जाकर ससुराल वालों से पूछताछ किया। पता चला कि मनोज चौधरी गांव से फरार हो गया है। यह साफ संकेत था कि जरूर Sudha Chaudhary हत्याकांड में मनोज का हाथ है। अगर वह निर्दोष था तो फरार क्यों हुआ था? पुलिस टीमों ने मनोज के संभावित जगहों पर होने की परिजनों से जानकारी लिया। इसके बाद मनोज को उसी रात जयपुर से धर दबोचा और उसे पुलिस टीम थाने ले आई। 25 जून 2023 को थाने में उससे सख्ती से पूछताछ की तो Sudha Chaudhary हत्याकांड पर से पर्दा उठ गया। पुलिस ने 24 घंटे में ही murder mystery सॉल्व कर लिया। हत्या का आरोपी कोई और नहीं बल्कि सुधा का देवर मनोज ही निकला। उसने ही पांच लाख रुपए में अपनी भाभी Sudha Chaudhary की हत्या कराई थी। उससे पूछताछ के बाद Sudha Chaudhary की हत्या की जो सनसनीखेज कहानी सामने आई वह इस प्रकार है। राजस्थान के भरतपुर जिले के अंतर्गत एक गांव बुढ़वारी खुर्द आता है। इसी गांव में पुष्पेंद्र सिंह चौधरी के साथ अपने परिवार रहता था। बचपन से ही मेहनती पुष्पेंद्र पढ़ाई के साथ खेलकूद में भी अव्वल था।
सुबह जल्दी उठकर दौड़ भाग करने वाला पुष्पेंद्र सीआरपीएफ में भर्ती हो गया था। घर परिवार में खुशियां मनाई गईं। पुष्पेंद्र की जब सरकारी नौकरी लगी तो आज से 18 साल पहले उसके योग्य लड़की की खोजबीन शुरू हुई। एक रिश्तेदार ने हाथरस के सालाबाद निवासी बदन सिंह की बेटी सुधा के बारे में बताकर हिम्मत सिंह चौधरी से कहा, चौधरी साहब, मेरी मानो तो पुष्पेंद्र के लिए सुधा जैसी गोरी और बला की खूबसूरत बीवी ले आओ। सुधा पढ़ी लिखी और सर्वगुण संपन्न है। हिम्मत सिंह ने कहा, एक दिन आप साथ चलकर बता दें तो फिर देखकर रिश्ता पक्का करें। शुभ काम में देरी नहीं करनी चाहिए। तैयार हो जाओ, कल ही चलते हैं। इस तरह सालाबाद आकर सुधा को देखा। गोरे रंग की तीखे नयन नक्श वाली सुधा को पहली नजर में ही पुष्पेंद्र के लिए पसंद कर लिया गया। रिश्ता पक्का कर दिया गया। थोड़े दिन बाद शादी का मुहूर्त निकला। आज से 18 वर्ष पूर्व पुष्पेंद्र की सुधा से शादी हो गई। एक साल बाद सुधा को बेटा हुआ, उसका नाम अनुराग रखा गया। अनुराग के जन्म के बाद सुधा उसे पालने पोसने में लग गई। पति ज्यादातर ड्यूटी पर रहते थे। बेटे की देखरेख में घर का काम समय पर नहीं होता तो सास उससे लड़ने लगती थी। सुधा लाख सफाई देती कि वह अनुराग को नहला धुला रही थी, मगर सास उसकी एक भी न सुनती और कहती, हमने भी तो बच्चे पैदा किए थे, उन्हें संभालते हुए घर का सारा कामकाज करते थे, खेती का काम भी करती थी और पशु भी पालते थे, वगैरह वगैरह तमाम बातें बताकर यह जताती थी कि तुम कामचोर हो। सास बहू की रोज किचकिच होने लगी। पुष्पेंद्र छुट्टी पर घर आता तो माँ उसके कान भरती। पुष्पेंद्र माँ का पक्ष लेता तो सुधा उससे लड़ पड़ती, पुष्पेंद्र भी लड़ पड़ता। अनुराग मात्र दो साल का था तब, यानी आज से पंद्रह साल पहले रोज रोज के झगड़ों से आजिज आकर सुधा अपने मायके जा बैठी। पुष्पेंद्र को माँ इस कदर भड़काती कि पुष्पेंद्र को सुधा फूटी आंख नहीं सुहाती थी। एक बार पति पत्नी का रिश्ता खराब हुआ तो वह वक्त के साथ टूटता ही गया। सुधा काफी समय मायके में रही, फिर वह नदबई आकर रहने लगी। उसने भरतपुर में ऑक्सीजन गैस प्लांट पार्टनरशिप में लगा लिया। इस प्लांट से उसे अच्छी आय होती थी। सुधा कासगंज रोड नदबई में अपने बेटे अनुराग के साथ रहती थी। वह सुबह भरतपुर गैस प्लांट जाती और शाम तक नदबई वापस लौट आती। सुधा एक तरह से अपने बेटे अनुराग के लिए जी रही थी। सुधा और पुष्पेंद्र ने तलाक नहीं लिया था, मगर वे पिछले पंद्रह सालों से अलग अलग रह रहे थे। पुष्पेंद्र ने एक तरह से सुधा को शादी के दो साल बाद ही छोड़ दिया था।
दोनों के बीच तलाक नहीं हुआ था। इसके बावजूद पुष्पेंद्र ने तीन साल पहले बेरुका नंगला, मथुरा निवासी सुशीला के साथ दूसरी शादी कर लिया। हालांकि कोर्ट से तलाक हुए बिना यह शादी गैरकानूनी थी। सुशीला से भी एक बेटा लाव्यांश हो गया था। सुधा को जब पुष्पेंद्र की सुशीला से दूसरी शादी और उसके बाद बेटा होने का पता चला तो वह जल भुन गई थी। Sudha Chaudhary नदबई नगरपालिका के दिसंबर 2021 में हुए चुनावों में कांग्रेस के टिकट से वार्ड नंबर 21 की प्रत्याशी थी, मगर वह चुनाव हार गई थी। चुनाव के बाद सुधा चर्चा में आ गई थी। Sudha Chaudhary जाट महासभा की यूथ विंग की अध्यक्ष भी थी। वह राजनीतिक पार्टियों में पूरी तरह से एक्टिव रहती थी। उसके और पुष्पेंद्र के बीच कोर्ट में तलाक का मुकदमा चल रहा था, लेकिन तलाक हुआ नहीं था। पति से अलग होने के बाद से सुधा अपने माता पिता को हाथरस से नदबई ले आई थी। वह माता पिता और बेटे अनुराग के साथ नदबई में रहती थी। पुलिस को जांच में पता चला था कि परिवार में विवाद है। दो पत्नियों के बीच विवाद के चार कारण थे। पुष्पेंद्र सिंह सीआरपीएफ में थे। उनकी दुर्घटना में 27 जुलाई 2022 को मृत्यु हो गई थी। इसके बाद फैमिली क्राइम के ताने बाने बुनने शुरू हो गए। पुष्पेंद्र सिंह की मौत के बाद अनुकंपा नियुक्ति के नियम के तहत बेटे को नौकरी दी जानी थी। ऐसे में Sudha Chaudhary और सुशीला दोनों ही अपने अपने बेटों को नौकरी दिलाना चाहती थीं। इसके अलावा दूसरा कारण पति की पेंशन भी थी। पुष्पेंद्र की मौत के बाद सरकार की ओर से लाखों रुपए दिए जाने थे। इन पैसों के लिए भी सुधा और सुशीला के बीच में लड़ाई शुरू हो चुकी थी। साथ ही पुष्पेंद्र के नाम पर गांव में खेती की काफी जमीन है, इसको लेकर भी दोनों में विवाद था। जांच में पुलिस को पता चला कि सुशीला ने आधार कार्ड से लेकर अपने सारे डॉक्यूमेंट्स में नाम चेंज करवा लिया था। उसके खिलाफ नदबई थाने में Sudha Chaudhary ने रिपोर्ट भी दर्ज करवा दी थी। सुशीला के बेटे लाव्यांश के पिता के नाम को लेकर भी मथुरा गेट थाने में सुधा ने रिपोर्ट दर्ज करवा दी थी। मामले में सबसे बड़ा सवाल यह था कि जब पुष्पेंद्र की दोनों पत्नियों के बीच विवाद था तो देवर मनोज ने भाई पुष्पेंद्र की पहली पत्नी सुधा की हत्या की सुपारी क्यों दिया। इस बारे में जांच की तो पता चला कि पुष्पेंद्र की मौत के बाद उसके घर वालों ने तय कर लिया था कि सुशीला की शादी पुष्पेंद्र के छोटे भाई मनोज से करा देंगे। मनोज गांव में रहकर खेती संभालता था। मनोज को लगा कि इससे भाई की मौत पर मिलने वाले पैसे भी उसको मिल जाएंगे। अनुकंपा के आधार पर नियुक्ति भी सुशीला को मिल जाएगी। लेकिन इधर जब Sudha Chaudhary को पुष्पेंद्र की मौत पर रुपयों की एक किस्त मिल भी गई थी तो मनोज को लगा कि इस तरह उसके सारे मंसूबों पर पानी फिर जाएगा। ऐसे में मनोज ने डेढ़ महीने पहले से सुधा के मर्डर की प्लानिंग शुरू कर दी थी।
उसने सोचा कि सुधा की हत्या के बाद रुपए सुशीला को मिल जाएंगे और प्रॉपर्टी में भी बंटवारा नहीं हो सकेगा। ऐसे विचार मन में आए तो मनोज अपनी भाभी सुधा का मर्डर करवाने के लिए शूटर की तलाश करने लगा, मगर उसे कोई शूटर नहीं मिला। मनोज तब अपनी दूसरी भाभी सुशीला के भाई माधव व सुशीला के चचेरे भाई शिशुपाल से मिला। मनोज ने सुशीला के दोनों भाइयों माधव और शिशुपाल से कहा, सुधा का मर्डर करवा दो, हमारी संपत्ति को लेकर मामला चल रहा है, हम लोग बर्बाद हो रहे हैं। सुधा की मौत के बाद सारी संपत्ति सुशीला और मेरी हो जाएगी। माधव ने कहा, मनोज मर्डर तो हो जाएगा, लेकिन पैसे खर्च करने पड़ेंगे। पैसों के लिए शूटर की लाइन लगा दूंगा। मनोज ने पूछा, सुधा के मर्डर के कितने रुपए लगेंगे? शिशुपाल बोला, पांच लाख खर्च करने पड़ेंगे, मैं काम करवा दूंगा। सुधा की मौत के लिए पांच लाख में सौदा तय हो गया। माधव जाट ने एक नाबालिग से संपर्क किया जो उसकी जान पहचान का था और भरतपुर का रहने वाला था। माधव ने उससे सुधा का मर्डर करवाने के लिए पांच लाख में सौदा तय कर लिया। मनोज ने चार हजार रुपये एडवांस में दे दिए, बाकी रकम काम हो जाने के बाद देने का वादा किया। सुधा के मर्डर से दो दिन पहले माधव ने 22 जून 2023 को नाबालिग को दो कट्टे लाकर दे दिए। नाबालिग और माधव ने सुधा की पहचान कर लिया। उन्हें पता था कि सुधा सुबह भरतपुर में स्थित अपने गैस प्लांट जाती है और शाम के समय में नदबई वापस लौटती है। 24 जून 2023 को बाइक पर आगे माधव व पीछे नाबालिग नदबई बस स्टैंड पर निगाह जमाए दोपहर के बाद से खड़े थे। शाम करीब चार बजे जब सुधा बस से उतरकर बेटे अनुराग के साथ स्कूटी पर घर के लिए निकली तो ये दोनों उसका पीछा करने लगे। रास्ते में सुधा ने खरीदारी किया। इसके बाद जब स्कूटी पर मां बेटा रवाना हुए तो माधव ने बाइक स्कूटी के पीछे भगा दिया। कासगंज रोड पर मौका मिलते ही माधव ने बाइक जब स्कूटी के बराबर की तो नाबालिग ने दोनों कट्टों को दोनों हाथों में लिया और सुधा पर गोलियां दाग दीं और फरार हो गए। अनुराग ने माधव जाट को पहचान लिया था। हत्या वाले दिन 24 जून 2023 को भी मनोज दोनों शूटरों के संपर्क में था। जब उसे खबर मिल गई कि सुधा की हत्या कर दी गई है तो मनोज भी जयपुर भाग गया था। मनोज के द्वारा शूटर के बारे में दी जानकारी के बाद पुलिस टीमें उत्तर प्रदेश रवाना हो गईं। 26 जून 2023 को नदबई थाने की पुलिस ने आरोपी मनोज को कोर्ट में पेश कर न्यायिक हिरासत में भेज दिया था। पुलिस ने आरोपी माधव, शिशुपाल व एक नाबालिग के फरार होने के बाद उन तीनों पर पच्चीस पच्चीस हजार रुपए का इनाम घोषित कर दिया था। एसएचओ श्रवण पाठक को 27 जून 2023 को आरोपियों माधव जाट और शिशुपाल जाट की मोबाइल लोकेशन मथुरा की मिली थी।
पुलिस टीम राजस्थान से उत्तर प्रदेश पहुंचकर तलाश कर रही थी। पुलिस टीम को सूचना मिली थी कि माधव और शिशुपाल एक नाबालिग के साथ धनवाड़ा पूंठ की खदानों में छिपे हुए हैं। वे तीनों रात को कहीं बाहर जाने की फिराक में हैं। फिर पुलिस टीम अंधेरा घिरते ही धनवाड़ा पूंठ की खदानों में आरोपियों की तलाश में जुट गए। पुलिस टीम जब सर्च करते हुए एक बंद पड़ी खदान में पहुंची तो तीनों आरोपी वहां से भागने लगे। पुलिस टीम ने पीछा किया। हड़बड़ाहट में तीनों आरोपी खदान में दौड़ते समय गिरकर घायल हो गए। पुलिस टीम ने उन तीनों को हिरासत में लिया और तीनों को कुम्हेर अस्पताल ले गए, जहां से तीनों आरोपियों का प्राथमिक उपचार कराकर भरतपुर के सरकारी अस्पताल आरबीएम ले आई। माधव, शिशुपाल और नाबालिग से पुलिस ने पूछताछ की तो उन्होंने अपना जुर्म कबूल कर लिया। Sudha Chaudhary की हत्या का जुर्म कबूल करने के बाद नाबालिग को बाल न्यायालय में पेश कर बाल सुधार गृह भेज दिया गया। वहीं आरोपियों माधव जाट और शिशुपाल जाट का आरबीएम सरकारी अस्पताल भरतपुर में 28 जून 2023 को इलाज कराया। उनके पैरों में चोट लगी थी, इस कारण प्लास्टर किया गया था। चारों आरोपियों की गिरफ्तारी के बाद Sudha Chaudhary हत्याकांड का पूरी तरह खुलासा हो चुका था। एसपी मृदुल कच्छावा ने 28 जून 2023 को प्रेस वार्ता कर Sudha Chaudhary हत्याकांड का खुलासा कर दिया। पुलिस ने सुशीला और अन्य से पूछताछ किया, मगर उनकी संलिप्तता सुधा मर्डर में कहीं नजर नहीं आई। कहानी को लास्ट तक सुनने के लिए आपका धन्यवाद। इस कहानी के बारे में अपनी राय कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसी ही अपराध की सच्ची कहानियों के लिए हमारे चैनल crime ki kahani को सब्सक्राइब कर लीजिए। कहानी को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।